Hello friends, good afternoon to all. तो चलते हैं आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। पार्ट ट्वेल्व हमारा GK GS का जो डेली बेसिस पे आपका इसी टाइम पर दोपहर को दो बजे आता है। तो so let's start this important video part. चलते हैं, आप भी साथ साथ में करें और अच्छे से सभी चीज़ें अपनी डिस्कस करें। Who was the twenty fourth Jain Tirthankara? Twenty fourth Jain Tirthankara कौन हो जाएंगे? ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ जैन के तीर्थंकार बताने हैं। ऋषभदेव, महावीरा, पार्श्वनाथ या सुमतिनाथ। तो इसका आपने बताना है, इस क्वेश्चन का क्या सही आंसर आपका हो जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया और शानदार की बात करें, <clears throat> ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकार की बात करें, फर्स्ट बात करेंगे ऋषभदेव हो जाएंगे। फर्स्ट कौन हो जाएंगे? ऋषभदेव हो जाएंगे। और सेकंड कौन हो जाएंगे? अजीतनाथ। ठीक है, सेकंड कौन हो जाएंगे? अजीतनाथ हो जाएंगे। उसके बाद बात करें जो संभावंत है, जो संभावंत हैं वो हो जाएंगे थर्ड, और जो अभिनंदनाथ था वो फोर्थ हो जाएंगे, और जो स्वामीनाथ हैं, स्वामीनाथ जो हैं ये फिफ्थ तीर्थंकार हो जाएंगे, और जो पार्श्वनाथ हैं, पार्श्वनाथ आपके हो जाएंगे ट्वेंटी थर्ड हो जाएंगे। सुमितानाथ आपके कौन से हो जाएंगे? फिफ्थ तीर्थंकार हो जाएंगे। ऋषभदेव कौन से हो जाएंगे? फर्स्ट हो जाएंगे। और महावीरा कौन से हो जाएंगे आपके? महावीरा की बात करें, महावीरा आपके ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकार। Option number A is the right और करेक्ट आंसर आपका आएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आ जाएगा, the Samkhya school of philosophy was found by Patanjali, Gautama, Kumarila Bhatta या कापिला। समाख्या स्कूल आपने बताना है। तो समाख्या स्कूल की बात करें जो इंडियन फिलोसफी में आते हैं, जो योग की बात करें वो आ जाएगा पतंजलि। पतंजलि का कौन सा आ जाएगा? योग का। न्याय का कौन आ जाएगा? सागे गौतम। उसके बाद बात करें जो वैशाख्या का क्या आ जाएगा? साग्या कांडला ऋषि। ठीक है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट बात करें समाख्या जो हमारा आ जाएगा, समाख्या किसका हो जाएंगे हमारे, हमारा जो समाख्या है वो कौन आ जाएगा आपका? काफ़ी बढ़िया, समाख्या का आपका Kapila. Option number D is the right answer, correct answer आपका आ जाएगा। ठीक है, काफ़ी शानदार और बढ़िया तरीके से आप सभी अपने सेशंस में जुड़ते हो, अच्छे से आपने वीडियो को शेयर भी करना है। डेली बेसिस पे दोपहर को इसी समय आपका सेशन आता है और शाम को साढ़े आठ लाइव सेशन आता है। दोनों चीज़ें आपने अच्छे से देखनी है और अच्छे से साथ में जुड़ना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ जाएगा? Who was referred as Sandrocottus in the writing of the Greeks? Ashoka, Bindusara, Chandragupta Maurya या धनानंदा। तो इस क्वेश्चन में आपने जल्दी से अपना रिस्पांस जो भी बताना है। तो इसमें बात करेंगे जो ग्रीक सोर्स चंद्रगुप्त मौर्य हैं उनको क्या रेफर करते हैं हम? सैंड्रोकॉटस। क्या करते हैं? सैंड्रोकॉटस। ग्रीक क्लासिकल सोर्सेस में चंद्रगुप्त मौर्य रेफर टू सैंड्रोकैटस। ठीक है, जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं ये फाउंडर थे मौर्यन डायनेस्टी के पाटलिपुत्रा में। तो इसका क्या आ जाएगा हमारा?
इस क्वेश्चन में सैंड्रोकॉटस क्या हो जाएगा? सैंड्रोकॉटस इस क्वेश्चन का सही आंसर और करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा किसका? Chandragupta Maurya. Option number C is the right और करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आप भी साथ साथ में करें। Which of the following book was not written by the Harshavardhana? इनमें से हर्षवर्धना की कौन सी बुक नहीं हो जाएगी? रत्नावली, नगनंदा, कादम्बरी या प्रियदर्शिका? तो बात करें इनमें से जो कादम्बरी है ये हर्षवर्धना की नहीं होगी। जो कादम्बरी है ये फेमस कंपोजिशन है बनाबाटा की, और हर्षवर्धना रूलर थे बर्धाना डायनेस्टी के, जो रूल करा था नॉर्थ इंडिया में। इसमें क्या आ जाएगा आपका? जो कौन सी आ जाएगी आपकी बनाबाटा की Kadambari. Option number C is the right और करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Literary figure of Gupta age, Bhairavi, Kalidasa, Harisena या ऑल। तो इसमें बात करेंगे जो मैनी लिटरेरी वर्क है जो कंपोज हुए थे इनके कार्यकाल में। जो कालिदास है उन्होंने जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करा था, जैसे अभिजन, शकुंतलम, मेघदूतम। और जो भैरवी हैं ये किसकी कंपोजिशन हो जाएगी? किरातार्जुनीया की, जिन्होंने डिस्क्राइब किया था जो बॉटल है, बैटल है बिटवीन कीरत और अर्जुना की, ठीक है। जो विष्णु शर्मा की इन्होंने पंचतंत्रा लिखी है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, जो गुप्ता एज की हमारी आ जाएगी वो कौन सी आ जाएगी? काफ़ी बढ़िया, इसमें कालिदासा, ठीक है, भैरवा और विष्णु, ठीक है, कालिदासा इसका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The Jataka tales are associated with which of the following set? Lingayat, Shaivism, Jainism या बुद्धिज्म। तो इसमें बात करें जो जटाका टेल्स हैं ये वर्क है लिटरेचर का, जो गौतम बुद्धा उनकी प्रीवियस बर्थ के अकॉर्डिंग बताता है। जो बुद्धिज़्म एक फेथ था जो फाउंड हुआ था सिद्धार्थ गौतमा द्वारा फिफ्थ सेंचुरी बीसी में। जो बुद्धिज़्म रिलीजन है ये किस पे बेस्ड था? टीचिंग लाइफ और एक्सपीरियंस किसके? सिद्धार्थ गौतमा के। ये याद रखना है। इसमें क्या आ जाएगा आपका? जटाका टेल्स किसके संबंधित हो जाएगा? बुद्धा के, ठीक है। किसमें आ जाएगा? Buddhism. Option number D is the right answer. Next question की तरफ चलते हैं, जो क्या आ जाएगा? Malvika, Malvika Agnimitram. Malvika Agnimitram was written by Banabhatta, Kabir, Kalidas या सूरदास। मल्लिका अग्निमित्रम, मल्लिका अग्निमित्रम जो किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदासा द्वारा लिखी गई है, जो एक क्लासिकल संस्कृत ऑथर और ancient Indian greatest noble writer है और ड्रामिस्ट आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या आ जाएगा इसमें? काफ़ी बढ़िया, जो कालिदास द्वारा इसमें लिखा गया। Option number C is the right और करेक्ट आंसर आपका होगा। From which of the following country the Harappan people did not make any trade? तो कौन से कंट्री से हड़प्पन पीपल ने ट्रेड नहीं किया था? ऑप्शन आपका आ जाएगा पर्शिया, अफगानिस्तान, ओमान या मंगोलिया। तो इसमें आपने बताना है इस क्वेश्चन में क्या आपका सही आंसर होगा। इसमें जो बात करेंगे मंगोलिया, इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो अफगानिस्तान से कौन सा मटेरियल था? सिल्वर। पर्शिया से था टॉर्क्वाइस, ओमान से था कॉपर, ठीक है। लेकिन जो हमारा मंगोलिया उससे कोई भी ट्रेड नहीं था, ठीक है। मंगोलिया से आपका क्या हो जाएगा? कोई भी ट्रेड नहीं होगा।
मंगोलिया से आपका कोई भी ट्रेड इसमें नहीं होगा। काफ़ी बढ़िया, Mongolia is the right answer. Next question की तरफ चलते हैं। Which of the following site was the first to be discovered? First site बतानी है जो कौन सी डिस्कवर हुई थी, मोहनजोदारो, लोथल, हड़प्पा या अमीरनाल। तो फर्स्ट साइट आपने बतानी है। तो फर्स्ट साइट की बात करें जो हड़प्पा है वो फर्स्ट साइट डिस्कवर हुई थी दयाराम सहनी के द्वारा इन 1921, और जो मोहनजोदारो है वो डिस्कवर करी गई थी in the year of 1922 by the team of R D Banerjee. और धोलावीरा जो R D Bisht, R S Bisht द्वारा जो डिस्कवर है इसकी की गई है। तो फर्स्ट आ जाएगी Harappa, option number C is the right answer. Next question, इनमें आपने मैच करना है ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, सामवेदा और अथर्ववेदा। ऋग्वेदा क्या आ जाएगा? Oldest all the four Vedas, और इसमें क्या आता है? Collection of hymns and prayers, ठीक है। ऋग्वेदा किसमें आ जाएगा? हाइम्स एंड प्रेयर, यानी कि फर्स्ट का आ जाएगा फोर वाला। यजुर्वेदा की बात करें, कलेक्शन है म्यूजिकल हाइम्स की, किसकी आ जाएगी? यजुर्वेदा म्यूजिकल हाइम्स की, यानी कि बी का आ जाएगा टू, ठीक है। बी का क्या आ जाएगा? टू, यानी कि ए, ये तो और ये नहीं होगा, बी का आ जाएगा टू, बी का आ जाएगा टू। उसके बाद सामवेदा, सामवेदा एक कलेक्शन है किसकी? Called the book of prayer and contain hymns and rituals. Samaveda में आ जाएंगे रिचुअल्स और अथर्ववेदा में चार्म्स एंड स्पेल, ठीक है। तो इसमें क्या आपका सही आंसर बनेगा? जो आपका ऑप्शन नंबर वन ही है, ए के साथ फोर, बी के साथ टू, सी के साथ वन और डी के साथ थ्री, ये याद रखना है। इन तीनों का कॉम्बिनेशन आपका बन जाएगा, ठीक है। काफ़ी बढ़िया और काफ़ी शानदार तरीके से अपना जो भी ये सेशन है अपना बताया। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ जाएगा? The headquarter of W H O, World Health Organization जो आपका है, तो उसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाएंगे? वाशिंगटन में, अ, जापान में, जनेवा में, या आपके लंदन में। तो इस क्वेश्चन में आपने जल्दी जल्दी से अपना जो भी रिस्पॉन्स है वो बताना है। तो काफ़ी बढ़िया और काफ़ी शानदार तरीके से आपने जो भी अपना रिस्पॉन्स है वो दिया, ठीक है। तो <clears throat> हाँ, ग्रेट आपका जो भी आ रहा है इसमें। डब्ल्यू एच ओ की बात करें जो आपका हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे हो जाएगा? जनेवा स्विट्ज़रलैंड। इसका आ जाएगा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो सात अप्रैल 1948 को एस्टेब्लिश किया गया था। सात अप्रैल 1948 को जो इधर एस्टेब्लिश इसका किया गया था। काफ़ी बढ़िया और काफ़ी शानदार तरीके से आपका इसका आ जाएगा, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो सी ए जी है, controller and auditor general, article 108 के तहत आता है। अपॉइंटमेंट किसके द्वारा इनकी की जाती है? President, prime minister, vice president या चीफ जस्टिस। तो इसकी बात करेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है आर्टिकल 124 के तहत आते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आर्टिकल 52 के तहत, prime minister of India article 74 to 75 के तहत, Vice president of India article 63 के तहत और chief justice of India article 124 के तहत, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है, काफ़ी बढ़िया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Indian in which schedule of the in which schedule of the Indian constitution all the officially recognized language is mentioned? 5, 8, 9 या 7? 5, 8, 9 या 12। तो कौन सा जो हमारे पास शेड्यूल आ जाएगा, तो कौन सा शेड्यूल आ जाएगा? एट्थ शेड्यूल है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, जहाँ पे जो लैंग्वेज है जो मेंशन की गई है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। काफ़ी बढ़िया और काफ़ी शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following statement is correct in the context of Indian democracy? Indian democracy के अकॉर्डिंग कौन सा कॉन्टेक्स्ट इसका करेक्ट हो जाएगा? Allows people to choose their, choose their representative, allow people to take over the country in case of financial emergency, command people to pay all tax for pilgrimage, allow the military rule, military to rule the country. तो इसमें आपने बताना है आपका क्या आ जाएगा। द कॉन्टेक्स्ट है जो इंडियन डेमोक्रेसी का वो अलाउ करता है पीपल को चूज करने के लिए अपना रिप्रेजेंटेटिव। ऑप्शन नंबर ए इसका सही और करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है, काफ़ी बढ़िया और काफ़ी शानदार आपका आ जाएगा। क्वेश्चन आ जाएगा, how many seats are allocated to the Andhra Pradesh in the Rajya Sabha? Andhra Pradesh की राज्यसभा में कितनी सीटें हो जाएंगी, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश की बात करें, आंध्र प्रदेश जो आ जाएगा इसमें लोकसभा की 25 सीटें हैं और राज्यसभा की 11 सीटें हो जाएंगी, ठीक है, आंध्र प्रदेश की, ठीक है। टेंथ लार्जेस्ट है पॉपुलेशन की और सेकंड लार्जेस्ट कोस्ट लाइन आ जाएगी गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश। तो फर्स्ट लॉ ऑफिसर आपने बताने हैं इंडिया के कौन हो जाएंगे, संजय कोठारी, वेणुगोपाल, सुनील अरोरा, या इनमें से कोई भी नहीं। तो जो फर्स्ट लॉ ऑफिसर हैं यानी कि current attorney general of India आ जाएंगे, वो कौन हो जाएंगे? के के वेणुगोपाल आपके हो जाएंगे, जो अपॉइंट होते हैं under the article 76 of the constitution, ठीक है। Option number B is the right और correct answer. Next question, the headquarter of the Hindustan Aeronautical Limited. Hindustan Aeronautical Limited का हेडक्वार्टर कहाँ पे आ जाएगा? चेन्नई, बेंगलुरु, देवास या कोरापुट। तो, अ, हेडक्वार्टर बताना है हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड का कहाँ पे लोकेटेड आपका हो जाएगा, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से बता दीजिए आपका क्या आ जाएगा इसमें। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड का जो आपका आ जाएगा इसमें जो भी एरोस्पेस जी आपका बेंगलुरु इंडिया में हो जाएगा। Option number B is the right और करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। Next question, NITI Aayog, national institution for transforming India, ये कब एग्जिस्टेंस में आया था? नीति आयोग, नीति आयोग के जो चेयरमैन रहते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं और जो वाइस चेयरमैन इसके होते हैं वो डॉक्टर राजीव कुमार हैं और जो अमिताभ कांत हैं ये सीईओ थे नीति आयोग के। और फर्स्ट जनवरी 2015 को जो national institution for transmission India जो प्लानिंग कमीशन से रिप्लेस हुआ था, फर्स्ट जनवरी 2015। Option number A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से आपने बताना है कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आपकी होगी, ठीक है। तो कौन सी हो जाती है वो फाइनेंस कमीशन, जो आर्टिकल 280 के तहत आती है। आपको इसके इंपॉर्टेंट आंसर की सभी मिल जाएगा, सभी को अच्छे से देखें और अच्छे से सभी चीज़ों को यहाँ पे आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यही था आज के इस सेशन में। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इसका इंपॉर्टेंट पीडीएफ भी मिल जाएगा डेली बेसिस पे। शाम को जो आपका साढ़े आठ सेशन आता है लाइव, उसे भी ज़रूर देखा करें। और दोपहर को इसी टाइम पर आपका ये सेशन आता है जीएस का, काफ़ी बढ़िया और काफ़ी शानदार तरीके से। सो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कुछ भी डाउट्स हों कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।